Hello friends, welcome to Gargi classes. आज हम बात करने वाले हैं मैपिंग में राजस्थान के बारे में। राजस्थान के पॉलिटिकल और Physical Map दोनों को हम एक साथ कवर करेंगे। तो सबसे पहले हम देख रहे हैं यहाँ पर पॉलिटिकल मैप। अगर पॉलिटिकल मैप की बात की जाए तो सबसे पहले आपको नोटिस करना है यहाँ पर राजस्थान की कैपिटल that is Jaipur. यहाँ पर एकदम बिल-, बिल्कुल ही आप इधर देख सकते हो, लगभग नॉर्थ ईस्ट में। इसको थोड़ा जूम आउट करूँ तब आपको और अच्छे से समझ में आएगा राजस्थान के मैप पे। ये देखिए यहाँ पर है जयपुर। इसके अलावा अगर देखें तो कौन-कौन से अदर स्टेट्स हैं जो कि बॉर्डर शेयर करते हैं राजस्थान के साथ में, तो इनमें आप ऊपर देख पा रहे हो यहाँ पर पंजाब है, फिर नीचे हरियाणा आ जाता है, फिर इधर आप देखोगे हरियाणा से इधर की तरफ आएगा यूपी। इस वाले पोर्शन में कनेक्शन रहता है, बॉर्डर शेयरिंग रहती है यूपी के साथ में। फिर नीचे की तरफ आओगे यहाँ पर एमपी आ जाता है और इस तरफ आ जाता है गुजरात। तो ऐसे करके ये बॉर्डर शेयरिंग स्टेट्स हैं। अब यहाँ पर कुछ और इंपॉर्टेंट बातें की जाए तो सबसे पहले हम देख लेते हैं कि राजस्थान में इंपॉर्टेंट नेशनल, अ, नेशनल parks कौन से हैं और वाइल्ड लाइफ सेंचुरीज कौन से हैं। अगर उन पे ध्यान दें हम, अगर इधर देखें आप अलवर साइड में तो आपको दिखेगा यहाँ पर सरिस्का, ये वाइल्ड लाइफ सेंचुरी है। अभी इसको डिवाइड किया जा चुका है दो पार्ट्स में, नेशनल पार्क के, अ, अप्रूवल की अभी एक वेट चल रहा है। इसके अलावा आप देख सकते हो नेशनल पार्क यहाँ पर केवलादेव घना भरतपुर में, ये भी यहीं पर लोकेटेड है, आप ध्यान रखेंगे इसका, ठीक है। इसके अलावा नेशनल डेजर्ट पार्क वो यहाँ पर है, यहाँ पे जैसलमेर में। ये बेसिकली नाम तो डेज-, अ, नेशनल डेजर्ट पार्क है, बट बेसिकली ये है क्या, एक वाइल्ड लाइफ सेंचुरी ही है। Because यहाँ से एक वाटर, एक तो पाइपलाइन जा रही है, गैस पाइपलाइन जा रही है, और एक इंदिरा गांधी केनाल भी इधर से पास हो रही है। तो ऐसे में कहीं ना कहीं अभी तक इसको स्टेटस नहीं मिल पाया नेशनल पार्क का, ये तो वाइल्ड लाइफ सेंचुरी ही है। इसके अलावा next important wild life, अ, नेशनल पार्क है that is Ranthambore, यहाँ पर आप सवाई माधोपुर में देख सकते हो। तो केवलादेव, रणथंभौर, ये दो इंपॉर्टेंट नेशनल parks हैं, ठीक है। इधर आप देख सकते हो ये, ये विंध्याचल की माउंटेन्स आ जाती हैं इधर, रणथंभौर जहाँ पर लोकेटेड है। या फिर इधर आप देख सकते हो विंध्यन स्का, स्कार्प एरिया, अ, मतलब एक तरीके से विंध्यन रीजन आ जाता है ये, ठीक है। इसके अलावा आप देखोगे रणथंभौर से थोड़ा और चले नीचे की तरफ तो यहाँ पर आप देख सकते हो मुकुंदरा दर्रा, दर्रा and Mukundra wild life sanctuary और नेशनल पार्क यहीं पे लोकेटेड है। ये भी आप ध्यान रखोगे, ये आ जाता है झालावाड़ वाले रीजन में, ठीक है। मुकुंदरा एंड दर्रा, कोटा एंड झालावाड़ वाले, झालावाड़ वाले रीजन में लोकेट है। इसी तरीके से यहाँ पर देख सकते हो तो एक और कुंभलगढ़ रणकपुर वाइल्ड लाइफ सेंचुरी। तो ये कुछ इंपॉर्टेंट वाइल्ड लाइफ सेंचुरीज है जो कि न्यूज़ में रहती हैं। इनमें से मेनली जो हाईलाइटेड न्यूज़ में रहने वाली हैं उनमें एक तो देखो रणथंभौर, एक वाइल्ड लाइफ, ये तो है रणथंभौर तो नेशनल पार्क। इधर आप देखोगे desert park, desert national park जो है ये एक वाइल्ड लाइफ सेंचुरी है। सिमिलरली सरिस्का भी वाइल्ड लाइफ सेंचुरी ही है। और केवलादेव घना ये बर्ड सेंचुरी है जो कि नेशनल पार्क के तौर पे कंसिडर किया जाता है, ठीक है। तो ऐसे में ये कुछ इंपॉर्टेंट लोकेशंस थी वाइल्ड लाइफ के पॉइंट ऑफ व्यू से। अब देख लेते हैं राजस्थान में लोकेटेड इंपॉर्टेंट लेक्स के बारे में डिटेल्स।
अगर हम पंजाब, अ, सॉरी राजस्थान में नॉर्थ टू साउथ की तरफ जैसे जैसे शिफ्ट होंगे तो आपको नॉर्दर्न या वेस्टर्न रीजन में इस तरफ आपको कोई लेक देखने को नहीं मिलेगी। वजह ये एक डेजर्ट एरिया जिसको हम बोलते हैं Indian ness sorry great Indian desert या मरुस्थली के नाम से भी जाना जाता है, जो कि वेस्टर्न नॉर्थ वेस्टर्न राजस्थान में लोकेटेड है। अब अगर लेक्स की अगर बात करो तो आपके सामने जैसे ही हम साउथ में जाएंगे तो सबसे पहले आ जाती है सांभर लेक, इंडिया का बहुत बड़ा मतलब इनलैंड जो सॉल्ट प्रोडक्शन है, ठीक है, वो सबसे ज़्यादा सांभर लेक से होता है, ठीक है। इनलैंड बोल रहा हूँ मैं, कोस्टल रीजन की बात नहीं कर रहा, इनलैंड मतलब ज़मीन के अंदर की तरफ। इसके अलावा आप देखोगे दूसरी जो इंपॉर्टेंट लेक्स हैं, यहाँ पर लेक डेबर भी आप देख सकते हो, ये जयसमंद लेक है, बहुत ही इंपॉर्टेंट लेक है, ध्यान रखें, ये राजस्थान के उदयपुर में लोकेटेड है, ठीक है। इसके अलावा चंबल रिवर की बात की जाए तो चंबल रिवर का ओरिजिन होता है देखो मध्य प्रदेश में, मध्य प्रदेश से फिर उसके बाद में एंटर हो जाती है राजस्थान में, और राजस्थान में एंटर होने से जस्ट पहले गांधी सागर करके बड़ा डैम है, वो तो है एमपी में लोकेटेड, और राणा प्रताप सागर बड़ा डैम है वो राजस्थान में एंटर होने के बाद में। तो ऐसे में चंबल रिवर की अगर हम बात करें तो चंबल की राइट बैंक ट्रिब्यूटरीज में इंपॉर्टेंट नाम आ जाती है काली सिंध, शिप्रा। यहाँ पे आप देख रहे हो शिप्रा, शिप्रा बेसिकली वो रिवर है जिसके, अ, शोर पे या फिर किनारे पे आप कह सकते हो, अ, उज्जैन लोकेटेड है, ठीक है, उज्जैन महाकाल। फिर उसके बाद में आप देखोगे काली सिंध है, वो भी चंबल की ट्रिब्यूटरी है। ऐसे ही आहू और परवन दो और रिवर्स हैं और यहाँ पर आकर के अल्टीमेटली ये चंबल में मिल जाती हैं। लेफ्ट बैंक ट्रिब्यूटरीज की अगर बात करो तो मेन है बनास। बनास का ओरिजिन तो देखो इधर होता है अरावली हिल्स से, और फिर अल्टीमेटली जाकर के यह सवाई माधोपुर में कॉन्फ्लुएंस कर देती है। बनास मर्ज हो जाती है किसके साथ में, यहाँ पर चंबल के साथ में, ठीक है। तो ये कुछ इंपॉर्टेंट रिवर्स की भी साथ में हमने बात कर ली। दूसरा अगर पॉइंट देखा जाए तो चंबल के नेटवर्क में ही एक नेटवर्क और ऐड हो रहा है, that is Banas network. तो बनास रिवर है, ये ध्यान रखें आप, चंबल की ही लेफ्ट बैंक ट्रिब्यूटरी है नंबर वन। और बनास की भी बहुत सारी ट्रिब्यूटरीज है, जैसे कि यहाँ पे देख सकते हो खारी लिखा हुआ है, ठीक है। ऐसे ही आप यहाँ पे देख सकते हो मोरेल भी नाम से एक रिवर का नाम है, वो भी इसकी ट्रिब्यूटरी है। इसके अलावा राजस्थान की एक इंपॉर्टेंट रिवर है that is Luni river. इसका ओरिजिन होता है देखो अरावली हिल्स में, अजमेर डिस्ट्रिक्ट है राजस्थान का, वहाँ से, और फिर ये इस तरीके से साउथ वेस्ट में फ्लो होती हुई ultimately Rann of Kutch, Kutch की रन में जाकर के सबमर्ज हो जाती है, या फिर पानी अगर ज़्यादा है तो ज-, एक मैक्सिमम पानी ले जाकर के कहाँ डाल देती है फिर ये गल्फ ऑफ कच्छ में। बेसिकली तो रन ऑफ कच्छ में यही ये पानी ख़त्म हो जाता है इसका रिवर लूनी का, बाकी ज़्यादा से ज़्यादा अगर पानी लेके जाएगी तो गल्फ ऑफ कच्छ में ले जाके डाल देगी, जो कि गुजरात वाले रीजन में लोकेटेड है। इसके अलावा लूनी की अगर ट्रिब्यूटरीज की बात करो तो लेफ्ट बैंक ट्रिब्यूटरीज है जिनमें बांडी, सुकड़ी और जवाई, ये तीन इंपॉर्टेंट है, ठीक है। इसके अलावा अगर देखा जाए तो अगर राजस्थान को हम फिजिकल पॉइंट ऑफ व्यू से फिजिकली अगर डिवाइड करें तो चार फिजियोग्राफिक डिविजन्स आते हैं, उनकी बात करते हैं हम।
अगर चार फिजियोग्राफिक डिविजन्स की बात की जाए तो इस रीजन को तो बोला जाता है यह हाड़ौती प्लेट्यू, ठीक है, इस रीजन को हाड़ौती प्लेट्यू बोला जाता है। फिर ये अरावली हिल्स इस तरीके से राजस्थान को बिल्कुल एक तरीके south west to north east की तरफ इसका स्प्रेड है। तो ऐसे में हाड़ौती प्लेट्यू और ये अरावली हिल्स, इनके बीच का जो रीजन है that is known as eastern play south eastern plains of Rajasthan. और फिर ये अरावली आ जाती है और अरावली से फिर नॉर्थ वेस्ट में आप चले जाओगे तो फिर डेजर्ट एरिया। तो एक तरीके से ये बॉर्डर क्रिएट कर रही है प्लेन और डेजर्ट के बीच में अरावली हिल्स, ठीक है। इसके अलावा आप देखोगे इधर कि डेजर्ट एरिया वाले रीजन में पानी की कमी रहती है, हमें पता है रेनफॉल की कमी है, तो उस कमी को पूरा करने के लिए क्या किया गया, इंदिरा गांधी इंदिरा गांधी कैनाल सिस्टम का अरेंजमेंट, जो कि हरीके, मैंने बताया था आपको ब्यास रिवर और हमने बात की थी सतलुज रिवर, दोनों का कॉन्फ्लुएंस होता है हरीके पे, और वहीं से इंदिरा गांधी कैनाल शुरू होती है, जो कि इंटरनेशनल बॉर्डर भारत और पाकिस्तान के बीच की जो बॉर्डर है रेड क्लिफ, उसी के पैरेलल ये चलती रहती है। और इसी को आप देख सकते हो, ये वाला ट्रैक आपके सामने Indira Gandhi canal system, right. इसके अलावा और देखते हैं कुछ इंपॉर्टेंट चीज़ें। और अगर अरावली हिल्स में ही आप थोड़ा सा साउथ में जाओगे तो यहाँ पर आबू हिल्स हैं, यहीं पर है गुरु शिखर करके इस यहाँ की पीक, मतलब राजस्थान की हाईएस्ट पीक अगर है तो वो लोकेटेड है गुरु शिखर। और इससे, इस पीक के बारे में एक फैक्ट है, वो ये कि इस नॉर्थ में हिमालय से लेकर के साउथ में जब तक आप नीलगिरी हिल्स तक नहीं पहुंच जाओगे तब तक throughout India highest peak अगर कोई है तो अरावली हिल्स की गुरु शिखर ही है, जो कि माउंट आबू में लोकेटेड है। आप ये चीज़ ज़रूर ध्यान रखेंगे, ठीक है। इसके अलावा आप देख सकते हो मेवाड़ प्लेट्यू भी यहाँ पर लोकेटेड है। मेवाड़ वाला रीजन महाराणा प्रताप के बारे में आपने सुना होगा, अकबर की स्टडी जब हम करते हैं तो वहाँ पर महाराणा प्रताप का नाम जरूर आता है। तो ऐसी परिस्थितियों में आपको मेवाड़ का पता है तो यहाँ पर मेवाड़ प्लेट्यू देख सकते हो। इसके अलावा हमने गांधी सागर और इनकी बात पहले ही कर, कर ली, अरावली हिल्स की भी हमने ऑलरेडी बात कर ली है। और जो इंपॉर्टेंट रिवर्स की अगर बात करो तो यहाँ पर ये यमुना रिवर की ट्रिब्यूटरी है चंबल, ये हम ऑलरेडी देख चुके हैं ही, और तो कुछ बाकी मुझे लग नहीं रहा। बाकी आप एक बार खुद से ध्यान से देख लोगे। इस मैप को मैं शेयर कर रहा हूँ टेलीग्राम चैनल पे, जिसका लिंक जो है वो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में शेयर किया हुआ है, ठीक है। तो आप वहाँ पर ज़रूर ज्वाइन कर लो, इसमें आपको पॉलिटिकल और फिजिकल दोनों Maps की डिटेल मिल जाएगी। ओके, तो देखिए इस वीडियो में इतना ही था। नेक्स्ट वीडियो में हम गुजरात की बात करेंगे, जो आप जो आपको जल्दी ही मिलेगा। एक चीज़ मैं आपको इंश्योर कर दूं कि जो सीरीज़ एक बार शुरू हो गई है वो या तो कंप्लीट होगी या फिर कंप्लीट होगी ही, बस दूसरा कोई ऑप्शन ही नहीं है यहाँ पर, बीच में नहीं छोड़ी जाएगी। हाँ, हो सकता है थोड़ा डिले हो जाए इंप्लीमेंट करने में, या फिर बहुत सारी चीज़ें मैं एक साथ अकेला कर रहा हूँ तो उसमें थोड़ा गैप आ सकता है, बट आपको डेफिनेटली काम कंप्लीट होके ही मिलेगा, ठीक है। तो चलिए इस वीडियो में इतना ही था। Thank you very much, और Gargi Classes को फॉलो करते रहिए।